हेलो प्यारे स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि बढ़िया होंगे। तो जैसा कि आप सभी लोगों को बता दूं कि ये जो है क्विक रिवीजन, क्विक रिवीजन जो ये कराया जा रहा है, ये SSC GD और यूपीपी दोनों के लिए, ठीक है। SSC GD और यूपीपी दोनों के लिए है। तो इसमें क्विक रिवीजन करवाया जाए। कितने पेज हैं टोटल? एक सौ उनसठ क्या एक सौ अट्ठावन है। एक पेज में तो सिलेबस है। इसमें देखो ये विशेष सूची है, ठीक है। तो इससे घबराएंगे नहीं, हम धीरे से सारा का सारा कर लेंगे और बहुत ही बेहतरीन तरीके से करेंगे। ये एक प्रकार से आपका क्विक रिवीजन हो जाएगा। ये आठ नौ दिन में पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तब तक हमारा एग्जाम आने वाला भी रहेगा। जीएस की टेंशन आप लोग ना लीजिए, जीएस मेरे हवाले कर दीजिए, ठीक है। चलिए तो हम देखते हैं इसमें पहले किस चीज़ के बारे में हम जानेंगे। इतिहास, किसका इतिहास? भारत एवं विश्व का इतिहास। इसमें प्राचीन इतिहास के बारे में हम थोड़ी सी जानकारियां ले लेंगे। प्राचीन इतिहास क्या है, ठीक है। प्राचीन इतिहास के बारे में हम चलिए देख लेते हैं। प्राचीन इतिहास में प्रागैतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल जो होता है वो उसके बारे में हम देखेंगे। इतिहास को पहले हम देख लेते हैं, तीन कालों में बांटा गया, ऐतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल, प्राग ऐतिहासिक काल। तो प्राग ऐतिहासिक कालों को कितने भागों में बांटा गया? तीन भागों में, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल। फिर पूरा पाषाण काल को तीन भागों में बांटा गया, निम्न पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा पाषाण काल, उच्च पूरा पाषाण काल। फिर कौन सा आ जाता है? आद्य ऐतिहासिक काल। इसमें क्या है? सिंधु घाटी सभ्यता तथा वैदिक सभ्यता। वैदिक सभ्यता में भी दो प्रकार होते हैं, प्रारंभिक वैदिक काल एक होता है और एक उत्तर वैदिक काल। तो इसमें जो प्रारंभिक वैदिक काल है, इसका, इसकी शुरुआत कब हुई थी? पंद्रह सौ ईसा पूर्व से एक हजार ईसा पूर्व। और उत्तर वैदिक काल की शुरुआत कब से हुई थी? एक हजार ईसा पूर्व से छह सौ ईसा पूर्व, ठीक है। अब ऐतिहासिक काल को देख लेते हैं। ऐतिहासिक काल में क्या? प्राचीन भारत का इतिहास, फिर कौन सा है? मध्यकालीन भारत का इतिहास, फिर कौन सा है? आधुनिक भारत का इतिहास, ठीक है। चलिए अब हम इसके बारे में थोड़ी सी और जानकारियां ले लेते हैं। काल कौन कौन से? पूरा पाषाण काल, ये इसके जो मतलब कि चिन्ह मिले कि पूरा पाषाण काल था, उसके बारे में कहाँ पर ये है? भीमबेटका में स्थल है, वहां से भीमबेटका से क्या मिला है? भीमबेटका गुफा चित्र मिला है, ठीक है। और मध्य पाषाण काल में क्या मिला है? सराय नाहर राय, मतलब कि मध्य पाषाण काल कहाँ पर उसके साक्ष्य मिले मध्य पाषाण काल के? सराय नाहर राय मदहा, यहाँ से क्या मिला है? मानव के अस्थि पंजर का पहला अवशेष मिला, ठीक है। और चोपानी मानड़ो, यहाँ से क्या मिला हुआ है? वन्य धान का प्रमाण मिला हुआ है, ठीक है। आदमगढ़ बागोर, यहाँ से क्या मिला हुआ है? पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हुए हैं, ठीक है। चलिए हम आगे देखते हैं।
नवपाषाण काल, नवपाषाण काल में क्या देखेंगे? इस काल में प्रमुख देन क्या क्या है? कृषि का विकास एवं आग का सर्वप्रथम प्रयोग और पहिए का भी आविष्कार हुआ था। किसमें? नवपाषाण काल में, ठीक है। यहाँ पर कोल्डीवा, कोल्डीवा जो है जहाँ पर सर्वप्रथम चावल के साक्ष्य मिले हैं। बुर्ज होम, बुर्ज होम में क्या है? मानव कंकाल के साथ कुत्ते के कंकाल के अवशेष मिले। मतलब कि इसका मतलब यहाँ पर क्या होता था? पालतू जानवर जानवर पाले जाने लगे थे, ठीक है। चिरांद, पशु की हड्डियाँ तथा हिरण के सींग के उपकरण, ठीक है। संगम, कुल्लू, कल्लू और क्या है? पिकलीहल, उत्तरनूर, ठीक है। उत्तनूर कहाँ से, यहाँ से क्या मिले हुए हैं? राख के टीले के साथ, ठीक है। अब सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता क्या है? कांस्य युगीन बीसी को कहा जाता है। मान्य तिथि इसकी कौन कौन सी है, ठीक है। 2300 ईसा पूर्व से 1700 ईसा पूर्व, ठीक है। सी चौदह द्वारा विस्तृत है। ये इसका विस्तार कहाँ है? उत्तर में कहाँ पर है? मांडा, चिनाब तट के किनारे से, ठीक है। दक्षिण में कहाँ पर है? दैमाबाद, गोदावरी तट वहां पर, ठीक है, गोदावरी नदी के किनारे, ठीक है। पूर्व में आलमगीर, हिंडन तट पर, ठीक है। पश्चिम में क्या है? सुतकांगेडोर, दासक तट पर, ठीक है। सिंधु सभ्यता के महत्वपूर्ण स्थल कौन कौन से हैं? हड़प्पा, ठीक है। देख लेते हैं कौन कौन से स्थल महत्वपूर्ण है। हड़प्पा, हड़प्पा में अवस्थिति क्या है? क्या मतलब कि हड़प्पा जो है वो कहाँ पर स्थित है अब, ठीक है। मांटगोमरी जिला पंजाब, ठीक है, मांटगोमरी जिला है और पंजाब पाकिस्तान, ठीक है, रावी नदी के बाएं तट पर यह हड़प्पा स्थल मिला है, ठीक है। उत्खननकर्ता कौन थे? दयाराम साहनी, मतलब कि दयाराम साहनी ने सर्वप्रथम सिंधु घाटी सभ्यता की खोज की है, ठीक है। ये आप लोग देख लेंगे। और खोज वर्ष 1921, यहाँ से क्या प्राप्त हुआ? विशाल अन्नागार स्वाधान आर थ्री सेवन, मतलब कि जो है दाह संस्कार करने का जो जगह होता है। नृत्य मुद्रा, मुद्रा का खंडित धड़, ठीक है, नृत्य मुद्रा का खंडित धड़ मतलब कि एक नृत्य मुद्रा है जिसमें खंडित धड़ मिला है, ठीक है। आयताकार मुहर पर स्त्री के गर्भ से निकलता पौधा यहाँ पर मिला हुआ है, ठीक है। मोहनजोदड़ो कहाँ पर है? सिंधु नदी के दाएं तट पर, लरकाना जिला, पाकिस्तान, ठीक है। राखल दास बनर्जी 1922 में वृहत स्नानागार यहाँ पर मिला है, विशाल अन्नागार मिला है। नर्तकी की कांस्य मूर्ति मिली एक मुद्रा पर, पद्मासन की मुद्रा में विराजमान एक योगी का चित्र है। इसके तीन मुख है, ठीक है। एक योगी का जो चित्र है उस पर कहाँ क्या है? तीन मुख है, मतलब कि चेहरे बने हुए हैं तीन। जैसे ब्रह्मा जी को आप लोग देखेंगे वहां पर उनके है ना कई मुख रहते हैं ऐसे, भगवान विष्णु जी को देखेंगे तो ऐसे ही उनके भी है तीन मुख। लोथल, ये कहाँ पर स्थित है? भोगवा नदी तट अहमदाबाद, गुजरात, ठीक है। एस आर राव ने इनकी खोज की थी सन 1955 में। और यहाँ पर क्या क्या मिला है? तीन युगल समाधिकरण, डॉक यार्ड मतलब कि गोदीबाड़ा, और मनके बनाने के कारखाने, हाथी दांत का पैमाना, ठीक है, हाथी के दांत का पैमाना जो वहाँ पर मिला है। धौलावीरा कच्छ करण कहाँ पर मिला है? धौलावीरा जो है वो कहाँ पर अवस्थित है? कच्छ करण गुजरात में, ठीक है। आर एस विशिष्ट जी ने कब? 1990 से इक्यानवे, ठीक है। और इनका एक और है जेपी जोशी, ठीक है, इनके इन्होंने भी कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत पता लगाया था, ठीक है। तो उन्नीस सौ सड़सठ से अड़सठ उन्नत जल प्रबंध व्यवस्था मतलब कि शैलकृत जलकुंड, दस चिन्हों वाला एक शिलालेख यहाँ पर मिला, ठीक है। कालीबंगा कहाँ पर है? हनुमानगढ़, राजस्थान। इसकी खोज किसने की थी? बीबी लाल बी के थापड़ उन्नीस सौ इकसठ में की थी। कच्ची ईंटों के बने भवन, जुते हुए खेत के साथ, भूकंप आने के साथ प्राय सभी घरों में कुएँ। और यहाँ पर जो है कालीबंगा, ठीक है, कालीबंगा में चूड़ियां भी मिलती थी काली, ठीक है, वो इसमें लिखा नहीं हुआ, मैं लेकिन तो बता दे रहा हूँ, ठीक है, ये आप लोग याद रखेंगे। अब हम देख लेते हैं राखीगढ़ के बारे में, ठीक है। राखीगढ़, राखीगढ़ कहाँ पर स्थित है? घग्गर या सरस्वती नदी तट पर, कहाँ पर ये? हिसार हरियाणा में, ठीक है। और इसकी खोज खोज किसने की थी? सूरजभान ने, इनका सन नहीं पता है। भारत में सबसे बड़ा सैंधव स्थल, ठीक है, यहीं पर है, ठीक है। बनावली फतेहाबाद हरियाणा, किसने खोज की थी? आर एस विशिष्ट ने उन्नीस सौ तिहत्तर से चौहत्तर में। पक्की मिट्टी की बनी हल प्रतिकृति, ठीक है, ये यहाँ पर मिला हुआ है। रोपड़, रोपड़ कहाँ पर है? सतलज नदी तट पर, पंजाब में। यज्ञदत्त शर्मा उन्नीस सौ तिरपन से पैंसठ, उन्नीस सौ तिरपन से छप्पन, ठीक है, इसी के बीच इन्होंने एक खोज की थी। मनुष्य के साथ पालतू कुत्ता दफनाए जाने का साक्ष्य यहाँ पर मिला है, ठीक है। वेद कुल कितनी संख्या? चार। वैदिक आर्यों की संस्कृत की भाषा क्या है? संस्कृत। बोजकोई अभिलेख में उल्लिखित वैदिक देवता कौन कौन से हैं? बोज बोगज कोई, बोगज कोई जो अभिलेख है वहां पर किन किन देवताओं देवताओं के नाम लिखे हुए हैं? इंद्र, वरुण, मित्र, नासत्य, ठीक है। ऋग्वैदिक कालीन सबसे महत्वपूर्ण देवता कौन है? इंद्र। इनके लिए कितने सूक्त हैं? ढाई सौ सूक्त हैं। अग्नि के लिए दो सौ सूक्त हैं, ठीक है। समाकलन करता कौन से? महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास, ठीक है। सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद, ऋग्वेद में मंडल दस हैं, ऋग्वेद में प्राचीनतम मंडल दो से सात है, ठीक है। और कौन से? वेद श्रेय, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, ठीक है, यही वेद हैं, ठीक है।
ऋग्वेद के मंडल। हाँ ऋग्वेद के मंडल के बारे में हम जान लेते हैं क्या क्या है ऋग्वेद के मंडल में, ठीक है। ऋग्वेद के मंडल, प्रथम मंडल में क्या है, रचयिता कौन है? मधुछंदा, मेधातिथि, गौतमा आदि। इसमें विशेष कुछ नहीं है। द्वितीय के कौन से हैं? मृत समद और तृतीय के विश्वामित्र, गायत्री मंत्र का वर्णन है, ठीक है। किस मंडल में पूछ लेगा ऋग्वेद के किस मंडल में गायत्री मंत्र का वर्णन है, तो तृतीय। तो और उसके रचयिता कौन है? विश्वामित्र। चतुर्थ में क्या है? कृषि से संबंधित मंत्र है, इसके रचयिता कौन है? वामदेव। पंचम में क्या है? अत्रि, पंचम के रचयिता अत्रि। षष्ठम के भारद्वाज, सप्तम के वरिष्ठ। इसमें क्या है? दस राज युद्ध का वर्णन, राज्य युद्ध का वर्णन। सप्तम में किस चीज का वर्णन है? दशराज युद्ध का वर्णन है, ठीक है। अष्टम में, अष्टम की रचना की थी, किसने की थी? कण्व एवं अंगिरस ने। नवम की ऋषिगण है, ठीक है। सोम मंडल कहा जाता है, ठीक है, इसे सोम मंडल कहा जाता है, ठीक है। दसम की विमदा, इंद्र, शची व अन्य ने। इसमें क्या? पुरुष सूक्त है, चारों वर्णों ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र का वर्णन है, ठीक है। ये चीज है। वैदिक साहित्य का विकास, संहिता कौन कौन सी है, ठीक है। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। ब्राह्मण संहिता के भाष भाष्य के रूप में लिखे गए ग्रंथ, ठीक है। अरण्यक क्या है? ब्राह्मण ग्रंथों के परिशिष्ट हैं, इनकी रचना वनों में हुई है, ठीक है। उपनिषद क्या है? अरण्यक का विशिष्ट भाग है, ये भारतीय दर्शन के स्रोत माने जाते हैं। वेद और उपवेद, वेद और उपवेद। ऋग्वेद का उपवेद क्या है? आयुर्वेद है। और इसमें जो ऋत्विक होता है होता है ऋत्विक क्या है इसका? होता। और संकलन क्या है? रचाओं का संकलन, ऋचाओं का संकलन, ठीक है। यजुर्वेद का उपवेद क्या है? धनुर्वेद। अथर्व ये इसका क्या है? ऋत्विक है, ठीक है। और संकलन इसमें किसका है? यज्ञ कर्म से संबंधित सूक्त है, ठीक है। सामवेद, गंधर्ववेद इसका उपवेद है। और देख लीजिए इसमें प्रश्न पूछ सकता है ऋग्वेद का उपवेद उपवेद है, उपवेद क्या है? तो आयुर्वेद जो है उसका उपवेद है। कई लोगों को पता नहीं होता, आयुर्वेद को ही वेद बता देते हैं, ठीक है। तो वो चीज आप लोग ध्यान में रखेंगे। अथर्ववेद का क्या है? शिल्पवेद। इसका ऋत्विक क्या है? ब्रह्म, ठीक है। तंत्र मंत्र रोग निवारक उपाय किसमें है? ऋग्वेद में ही है, ठीक है। चलिए हम आगे देखते हैं।
मूल वैदिक साहित्य को समझने हेतु छह वेदांग ग्रंथ की रचना की। शिक्षा, निरुक्त, कल्प, छंद, व्याकरण, ज्योतिष, ठीक है, इनकी रचना की गई। वैदिक कालीन प्रमुख नदियाँ, ठीक है, स्वात को क्या कहा जाता है? सुवास्तु, ठीक है, झेलम को वितिस्ता, चेनाब को अस्किनी, रावी को परुष्णी, ठीक है, घग्गर को दृषद्वती, गोमल को गोमती, ठीक है, कुर्मुम को कुर्रम को कुर्मु, ठीक है, काबुल को कुंभा, गंडक को सादा नीरा और सतलज को सुतुद्री, ठीक है, प्राचीन नाम है इनके, यही सब थे, ठीक है। ये नदियाँ तो अब हैं, ठीक है, नदियों के प्राचीन नाम भी इसमें देखिए दिए हुए हैं, ये चीज आप लोग याद कर लेंगे। बारह रत्निन शपथ ब्राह्मण में वर्णित, ठीक है, ग्रामीण, युवराज, षष्ठी, महिषी, पुरोहित, सेनानी, सूत, अक्षवाप, छता, भाग दुग्ध, संगृहीता, पाला, गल और क्या है, गविकृत, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट होता है और यहाँ पर जाकर खत्म हो जाता है, ठीक है। और ये क्या, षोडश संस्कार, ठीक है, षोडश संस्कार में देख लीजिए ऐसे है, ये आप लोग पढ़ लेंगे खुद, इससे कुछ प्रश्न मुश्किल है आना। चलिए हम आगे देख लेते हैं इसके बारे में। चारों आश्रमों का उल्लेख जाबालोपनिषद में किया गया है, ठीक है। आश्रम ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ, संन्यास, ठीक है, गृहस्थ, वानप्रस्थ, संन्यास और ब्रह्मचर्य, जो चारों आश्रमों आश्रम है उनका उल्लेख किसमें? जाबालोपनिषद में, ठीक है, लोपनिषद में, ये चीज आप लोग याद रखेंगे। और विवाह के प्रकार ब्रह्म, देव, आर्ष, प्रजापत्य, आसुर, गंधर्व, राक्षस, पैशाच, इतने प्रकार के विवाह होते थे उस टाइम, ठीक है, इतने प्रकार के। वेद, वेद के लिए जो है ये आप लोग देख लीजिए, वेद इनकी शाखा वेद, ऋग्वेद की शाखा कोई नहीं है। और ब्राह्मण जो है इसमें ऐतरेय और क्या है कौशिकी, मतलब कि शांखायन, इनके जो ब्राह्मण है ये थे, ठीक है। अरण्यक कौन से हैं? ऐतरेय और कौशिकी, ठीक है। और उपनिषद कौन है? ऐतरेय और कौशिकी, इसमें सब वही है, ठीक है। विशेष क्या है इसमें? ऐतरेय ब्राह्मण में राजसूय यज्ञ एवं सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग का वर्णन मिलता है, ठीक है, इसमें जो है। और बाकी यजुर्वेद, यजुर्वेद की शाखा कौन सी? कृष्ण यजुर्वेद, कांड, काठक कपिष्ठल, मैत्रायणी और क्या है? तैत्तिरीय। इसकी ब्राह्मण कौन से इसमें? तैत्तिरीय है, अरण्यक, तैत्तिरीय, मैत्रेयणी। और उपनिषद ये देख लेंगे आप लोग है। इसमें क्या तमसो मा ज्योतिर्गमय कथन बृहदारण्यक उपनिषद से लिया गया है। ठीक है, ये आप लोग देख लेंगे। शपथ ब्राह्मण में याज्ञवल्क्य मैत्री, मैत्रेयी संवाद, जल पलावन की कथा, विदेह माधव, ये सब कुछ नहीं पूछेगा, ये आप सब लोगों के लिए महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। इसमें आप लोग सिर्फ़ यही देख लेंगे जो है इसकी शाखा कौन सी है और ब्राह्मण कौन से, अरण्यक और क्या है, उपनिषद। शुक्ल यजुर्वेद जो है इसकी शाखा है और सप्तक जो है इसका ब्राह्मण है और बृहदारण्यक जो इसका क्या है, अरण्यक है और उपनिषद देख लीजिए ये है, ये उपनिषद वगैरह, ईशोपनिषद हो गया, बृहदारण्यक हो गया। सामवेद की शाखा कौन कौन सी है ये देखिए, तीनों शाखा है, कौथुम, राणायनई, ठीक है, और जैमिनी। और इसकी जो है ब्राह्मण कौन कौन से थे, पंचविश, छंदोग्य, जैमिनीय और क्या है, संडविंस, षडविंश, ठीक है। और इसमें जो है अरण्यक कौन कौन से हैं, छंदोग्य और जैमिनीय, ठीक है, ये इतने हो गए। और इनकी जो है उपनिषद छंदोग्य और केन है, ठीक है। अथर्ववेद की भी शाखा उपशाखा देख लेंगे। इसमें देखिए मुंडकोपनिषद में सत्यमेव जयते का उल्लेख है। सत्यमेव जयते जो पूछ लेगा तो कहाँ पर है, उपनिषद में किस मुंड मुंडोको मुंडको सॉरी मुंडको जो है उसमें है, ठीक है। मांडुक्य और प्रश्न इसके उपनिषद है। और देख लेते हैं, छंदोग्य उपनिषद सबसे प्राचीन उपनिषद है। सर्वप्रथम इसी उपनिषद में कृष्ण का उल्लेख है, मतलब छंदोग्य में कृष्ण जी का उल्लेख है। इसमें सत्यकाल, जावला कथा, उत्कलत, ये सब कुछ हमारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। ब्रह्मचर्य, गृहस्थ और वानप्रस्थ नामक तीन आश्रमों का उल्लेख उल्लेख किसमें, छंदोग्य उपनिषद में। ये चीज आप लोग याद कर लेंगे, ठीक है। ये मेन पॉइंट हो जाता है हमारे लिए, इसको मैं हाईलाइट कर दे रहा हूँ, वेट, ये और ये आप लोग याद कर लेंगे, ठीक है। इसको आप लोग एक बार देख लेंगे, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है।
चलिए जैन धर्म के हम बारे में जान जान लेते हैं, ठीक है। जैन तीर्थंकर कौन कौन से हैं? ऋषभ देव इनका क्या है? वृषभ प्रतीक चिन्ह। अजितनाथ हाथी, संभवनाथ अश्व, अभिनंदन बंदर, ठीक है। इतने तक हम आगे नहीं जानेंगे, इन सब का पूछता नहीं, सिर्फ तीन आप लोग ये याद कर लेंगे आगे के। ऋषभ देव ये तीनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इनको मैं हाईलाइट कर दे रहा हूँ, वेट। ऋषभ देव का क्या है प्रतीक चिन्ह? ऋषभ, अजितनाथ का हाथी और संभवनाथ का अश्व, ठीक है। ये तीनों याद कर लेंगे और बाकी नेक्स्ट पेज पे हम चलते हैं। नेक्स्ट पेज पे ये पार्श्वनाथ स्पर्श है और पार्श्वनाथ का चिन्ह क्या है? सर्प, और महावीर का जो है चिन्ह जो है वो सिंह है, ठीक है। ये दोनों आप लोग याद कर लेंगे, इतना ही, सिर्फ और सिर्फ इतना, ठीक है। सिर्फ इतना ही आप लोगों को याद करना है बस इसमें का। और महावीर महावीर स्वामी का परिचय देख लेते हैं हम। महावीर स्वामी जो है ज्ञान की प्राप्ति इनको कहाँ पर हुई थी? पहले इनके, हाँ यहीं से जन्म से देख लेते हैं। चलिए जन्म से इनके देखते हैं हम, इनके जन्म कहाँ हुआ था। पंद्रह सौ निन्या पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में, सॉरी पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में हुआ था इनका जन्म। जन्म स्थल कहाँ है? कुंडग्राम वैशाली। जन्म स्थल कहाँ है? कुंडग्राम वैशाली में, ठीक है। और पिता कौन है? सिद्धार्थ। सिद्धार्थ कौन से? ज्ञातृक ज्ञात्रिक कुल के प्रधान सिद्धार्थ, ठीक है। मात्रा कौन थी? त्रिशला अथवा विदेहदत्ता, लिच्छवी के राजा चेतक की बहन थी, ठीक है। बचपन का नाम क्या था इनका? महावीर स्वामी का वर्धमान, ठीक है। पत्नी कौन थी इनकी? यशोदा। ये किस किस वंश की थी, किस गोत्र की थी? कुडियन, कुडिन्य, ठीक है, कुडिन्य वंश वो गोत्र की थी, कुडिन्य गोत्र की थी। और पुत्री कौन थी? अड़ोजा अथवा प्रियदर्शना। इनकी पुत्री कौन थी? यही थी, ठीक है। और दामाद अथवा प्रथम शिष्य जो, जो थे इनके महावीर स्वामी के, जामामली, ठीक है, जामाली। और इनको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पर हुई थी? जाब्रिक ग्राम के सम, समीप ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे महावीर स्वामी को, ठीक है, साल वृक्ष वही पीपल के वृक्ष के नीचे, ठीक है। प्रथम उपदेश राजगिरी में, राजगिरी में बराकर नदी तट पर। कहाँ पर दिया था इन्होंने प्रथम प्रथम उपदेश? राजगिरी में बराकर नदी के तट पर, ठीक है।
उपदेश दिया किस भाषा में? प्राकृत या क्या है? अर्धमगधी। अर्धमगधी जो भाषा होती है उसमें इन्होंने दिया है, ठीक है। मृत्यु इनकी कब हुई थी? पंद्रह सौ सत्ताईस ईसा पूर्व में। पाला में मल्ल गणराज्य के सृष्टिपाल के राज प्रसाद में, ठीक है, वहीं पर इनकी मृत्यु हो जाती है। चलिए हम आगे देखते हैं। जैन धर्म के क्या देख लेते हैं? त्रिरत्न, क्या है? सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण, ठीक है। जैन धर्म के पांच महाव्रत कौन से? सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिहार, ब्रह्मचर्य, ठीक है। जैन संप्रदाय दो समुदाय में बता था, श्वेतांबर, दिगंबर। स्थूल भद्र के जो शिष्य थे वे श्वेतांबर कहलाते थे। एक मिनट, ये कैसे हो गया? हाँ चलिए देख लेते हैं हम इनके बारे में। स्थूल भद्र के जो शिष्य थे वे श्वेतांबर कहलाते थे, ठीक है। और भद्रबाहु के शिष्य जो थे वो दिगंबर कहलाते थे। पुजेरा और डुंडिया डेरावासी और स्थान स्थानकवासी थे, ठीक है। और ये भद्रबाहु के शिष्य के बारे में इनके हम थोड़ा सा देख लेते हैं। ये चीज इनके बारे में, बीस पंथी, तेरह पंथी, तारण पंथी, ज्ञान पंथी और क्या है तोता पंथी, ये सब कुछ था इनका, ठीक है। जैन धर्म के धर्म का विश्वास किसमें था? वेदों की अपौरुषेयता स्वीकार नहीं, मतलब कि वेद के जो भी थे उनको ये स्वीकार नहीं करते थे <coughs> और ये ईश्वर को नहीं मानते थे। पुनर्जन्म व कर्म, यार ये कैसे हो जा रहा बार बार। पुनर्जन्म व कर्म में विश्वास, आत्मा में विश्वास, ठीक है, ये इन्हीं चीजों में विश्वास करते थे। जैन संगीतियां जो है वो प्रथम संगीति कहाँ पर, संगीति कहाँ पर हुई थी? संगीति वो 300 ईसा पूर्व में, 300 ईसा पूर्व में कहाँ पर? अरे यार मैं भूल जा रहा हूँ पेन टच करने के लिए और पहले ही टच कर दे रहा हूँ। प्रथम कहाँ हुई थी? 300 ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र और पाटलिपुत्र में, और इसका अध्यक्ष कौन था? स्थूलभद्र। और द्वितीय कहाँ कब हुई थी? 1500 ईसा पूर्व में वल्लभी। स्थल कहाँ है? वल्लभी। देवर्धिगढ़ मतलब कि क्षमाश्रवण, ये अध्यक्ष उसके थे, ठीक है। बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म के बारे में हम थोड़ा सा जान लेंगे।
बौद्ध धर्म। प्रवर्तक इसके कौन थे? महात्मा गौतम बुद्ध। कौन थे? महात्मा गौतम बुद्ध जी थे इसके प्रवर्तक, ठीक है। इनके जन्म, मृत्यु वगैरह से लेकर हम सारी बातें जानेंगे। जन्म पंद्रह सौ तिरसठ ईसा पूर्व में, जन्म स्थान लुम्बिनी, पिता शुद्धोधन कपिलवस्तु के शाक्यगण के प्रधान थे, माता माया देवी या महामाया, ठीक है। ये किस वंश की थी? कोली वंश का। बचपन का नाम सिद्धार्थ, पालन मौसी प्रजापति गौतमी द्वारा, पत्नी यशोधरा शाक्य कुल की थी। पत्नी कौन थी? यशोधरा शाक्य कुल की थी। पुत्र राहुल, ज्ञान प्राप्ति उरुवेला है, बोध गया में निरंजन, फाल्गुन नदी, मतलब कि फाल्गुन नदी तट पर पीपल वृक्ष के नीचे, ठीक है। और क्या है? प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था इन्होंने, ऋषि पत्तन के मृगदाव में, ठीक है। बौद्ध संघ की प्रथम महिला कौन थी? प्रजापति गौतमी, मतलब कि इनकी मौसी ही जो थी वही थी। इनके बारे में एक दो कहानियां प्रचलित हैं, वो अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ। मृत्यु जो है इनकी चार सौ तिरासी ईस्वी में हुई थी। मृत्यु स्थल जो है इनका मल्लों की राजधानी कुशीनगर उत्तर प्रदेश में, ठीक है। मल्लों की राजधानी कुशीनगर उत्तर प्रदेश में हुई थी, ठीक है। उपदेश किसमें? पाली भाषा में। उपदेश जो है इनका पाली भाषा में, ठीक है। चलिए अब हम आगे देखते हैं। इनकी जो कहानी मैं वो थोड़ी सी आप लोगों को बता दूं। इनकी कहानी क्या है इनसे रिलेटेड। इनकी कहानी ये कि ये जो है बचपन में जब ये पैदा हुए थे तो उन्होंने जो इनके पिताश्री के गुरु थे, जो आचार्य थे, उन्होंने भविष्यवाणी कर दी थी या तो ये बहुत बड़ा राजा बढ़ेगा या तो बहुत बड़ा सन्यासी। तो इनके पिताश्री ने ये सोचा कि कहीं मेरा पुत्र सन्यासी ना बन जाए, इसके लिए इन्होंने घर से इनको बाहर नहीं जाने दिया कई वर्षों तक। इनको सारी व्यवस्थाएं, भोग विलास, ये सब कुछ की सारी की सारी व्यवस्थाएं इनके लिए वहीं इनके पास रख दी गई। नृत्यिका वगैरह इनको नृत्य करती थी रात्रि में, ठीक है, इनका मनोरंजन करती थी। लेकिन ऐसा हुआ कि एक बार इनकी रात आंख लगभग रात को एक दो बजे खुली तो इन्होंने देखा कि जो मैं देख रहा था सुंदर स्त्रियों को अभी कुछ समय पहले, वो ऐसे बाल बिखेरे हुए इतनी अभद्र तरीके से हैं, मतलब इतना क्रूर चेहरा उनका, इतना अगली ये है, मतलब कि इतनी भद्दी हैं ये लोग, और इनके ऊपर मतलब कि लेप लगा हुआ था, ये सब कुछ उनके दिमाग में बहुत कुछ चला। फिर उन्होंने अपने सारथी जो था उनसे कहा कि चलो मुझे ले चलो यहाँ से बाहर। तो उनका सारथी जब उन्हें लेकर जाता है तो वहां पर उन्हें तीन चीजें दिखाई देती है। वो कहानी आप सभी लोगों ने सुनी होगी, क्या तीन चीजें दिखाई देती है। तो वो ऐसे ऐसे वहां से गए। फिर इन्होंने सबसे पहले वहीं से ज्ञान प्राप्त किया। अपने पिता के जो गुरु थे उनके पास ये गए तो वहां से इन्होंने कुछ ज्ञान लिया। फिर इनको वहां से संतुष्टि नहीं मिली, फिर ये दूसरे के पास गए, वहां पर भी इनको संतुष्टि नहीं मिली। फिर ये यहाँ पर चले जाते हैं एक जगह मतलब कि वहाँ से जो दूसरे वाले गुरु थे, वहाँ से इनके साथ चार पाँच लोग और आए। वो लोग बैठकर एक पीपल के वृक्ष के नीचे तपस्या करने लगे। तो वहाँ पर एक राजा थे, उनकी जो बहन या पुत्री थी तो उन्होंने इनको खीर दे दिया खाने के लिए, तो इन्होंने खा लिया। बहुत प्रेम रूप से दिया था तो ये मना नहीं कर पाए। तो वहाँ पर चारों पाँचों लोगों ने इन्हें भगा दिया कि हम लोग यहाँ इतनी तपस्या कर रहे हैं और तुम उनको भंग करने लगे। तो फिर वो वहाँ से चले जाते हैं बोध गया में, तो वहाँ पर उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है। वहीं पर उन्हें पीपल के वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति होती है, ठीक है। चलिए हम आगे चलते हैं। इनके बारे में बहुत कहानियाँ हो गई, बहुत चीजें बना दिया मैंने। बुद्ध के जीवन के संबंधित प्रतीक कौन से हैं? घटना, गर्भ में जब थे तो प्रतीक जो है वो हाथी था। गर्भ में जब थे तो प्रतीक क्या था? हाथी था। एक मिनट रुक जाइए, हाँ अब सही है। गर्भ में जब थे तो प्रतीक क्या था? हाथी था। जन्म के समय कमल और बैल, प्रतीक जो इनका जन्म का कमल और बैल है। गृह त्याग जब इन्होंने किया था तो उसे क्या कहते हैं? माँ महाभिनिष्क्रमण। इसका क्या है प्रतीक? क्या है? अश्व। निर्वाण मतलब कि जब इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी तो इन्हें क्या कहा गया? पीपल। पीपल के वृक्ष जो इनका प्रतीक माना जाता है। धर्मचक्र प्रवर्तक मतलब कि प्रथम उपदेश जो है इनका जो उसका प्रतीक है वो क्या है? चक्र है, ठीक है। महान महापरिनिर्वाण ये मृत्यु के समय का है, ये स्तूप है, ठीक है। ये क्या है प्रतीक इसका? क्या है? स्तूप है। इनके त्रिपिटक कौन कौन से थे? सुत्त पिटक, इसमें किस चीज का संकलन है? संकलन है आनंद द्वारा, ठीक है। ये किसके द्वारा संकलित है? आनंद द्वारा, ठीक है। विनय पिटक ये उपाली द्वारा, ठीक है। और अभिधम्म पिटक ये कौन सा है? मोगली पुत्त तिस्सम, ठीक है, संकलन है, ठीक है। बौद्ध धर्म के त्रिरत्न, बुद्ध धम्म संघ, ठीक है, ये तीन रत्न है, त्रिरत्न इनके हैं, ठीक है। चार आर्य सत्य जो सत्य हैं, दुख दुख समुदाय, दुख निरोध, दुख निरोध गामिनी प्रति पर्दा, ठीक है। दुखों से मुक्त के उपाय जो है अष्टांगिक मार्ग थे। कौन कौन से मार्ग थे वो आप लोग देख लीजिए। अष्टांगिक मार्ग कौन थे? सम्यक संकलन संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक क्रमांत, सम्यक आजीवक, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति, सम्यक समाधि, ठीक है। ये इतने हो गए, ठीक है, इनके। अब देख लेते हैं इन्हीं के बारे में और कुछ चीजें हम। बौद्ध संगीतियां जो है वो कब कहाँ कहाँ पर हुई थी? प्रथम जो अठारह चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में, कहाँ पर? राजगिरी में। अध्यक्ष कौन था? पूर्ण महाकश्यप। शासक कौन था? अजातशत्रु। द्वितीय तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में वैशाली में।
सर्वकामी अध्यक्ष थे इसके और शासक कौन था उस समय? कालाशोक, यानी कि काकवर्ण, ठीक है। और तृतीय जो है वो कहाँ पर हुआ था? पाटलिपुत्र में, किस सन में? दो सौ सैतालीस ईसा पूर्व में। और इसके जो अध्यक्ष थे वो देखिए मोगली पुत्र तिस्म, ठीक है। और इस शासक कौन थे? अशोक जी थे, अशोक सम्राट, जिनके बारे में आप लोगों ने अशोक के अभिलेख जो बहुत सारे हैं वही अशोक, ठीक है। चतुर्थ जो है वो ईसा की प्रथम शताब्दी, ठीक है, कुंडलवन कश्मीर में हुई थी और अध्यक्ष कौन थे? वसुमित्र, ठीक है। उपाध्यक्ष कौन था? अश्वघोष और शासक कनिष्क। शासक कौन थे? कनिष्क थे, ठीक है। बौद्ध धर्म की मान्यताएँ क्या थी, ठीक है। बौद्ध धर्म आत्मा के आस्तिक अस्तित्व में विश्वास नहीं, मतलब आत्मा का जो अस्तित्व है उसमें विश्वास नहीं। जन्म, कर्म, पुनर्जन्म तथा मोक्ष में विश्वास, वैदिक कर्म कांड का विरोध, वेदों की अपौरुषेयता का विरोध, ठीक है। बौद्ध धर्म का विभाजन, ठीक है। द्वितीय संगति में अस्थविर या महासंघिक, इन्हीं को क्या कहा जाता है? थेरवादी या सर्वातिवादी। और चतुर्थ बौद्ध संगति में यही क्या हो गया? हीनयान और महायान। महाजनपद के बारे में हम देख लेते हैं। महाजनपद क्या है? छठी शताब्दी ईसा पूर्व तक आते आते छोटे छोटे जनपद महाजनपदों में तब्दील हो गए थे। सोलह महाजनपदों का उल्लेख बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में, जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में, ठीक है, है। सोलह जनपद कौन कौन से? अंग, अस्मक, अवंती, गांधार, कंबोज। राजधानी इनकी देख लीजिए, चंपा, पैठन, उत्तरावती, तक्षशिला, हाटक या राज क्या है? राजपुर, ठीक है, पांच हो गए। छठवां क्या हो गया? मगध, इसकी राजधानी गिरिव्रज या राजगिरी, मत्स्य, विराटनगर इसकी राजधानी, वज्जी, वैशाली इसकी, चेदी की क्या हो जाएगी? मत्स्य विराटनगर हो जाएगी, वेदजी की वैशाली, चेदी की सुक्तिमती, काशी की वाराणसी हो जाएगी, कोसल की श्रावस्ती हो जाएगी, कुरु की जो है इंद्रप्रस्थ हो जाएगी, मल्ल की क्या हो जाएगी? कुशीनगर हो जाएगी और पांचाल की जो है अहिच्छत्र या फिर क्या हो जाएगी? काम्पिल्य, दक्षिण पांचाल की, ठीक है। उत्तरी पांचाल की ये और दक्षिणी पांचाल की ये। सूरसेन की क्या हो जाएगी? मथुरा और वत्स की कौशाम्बी। बौद्ध कालीन के दस महत्वपूर्ण गणराज्य कौन कौन से हैं? वैशाली के ये आप लोग पढ़ लेंगे, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है दसों, इन तो आप लोग इसको पढ़ लेंगे, मैं पीडीएफ अपलोड करवा दूँगा, ठीक है। मगध वंशावली, हर्यक वंश, हर्यक वंश कितने से कितने तक? 1544 से 412 ईसा पूर्व तक। शिशुनाग वंश 412 ईसा पूर्व से तीन सौ चौवालीस ईसा पूर्व तक। नंद वंश जो है तीन सौ चौवालीस से तीन सौ बाईस ईसा पूर्व। मौर्य वंश जो है तीन सौ बाईस ईसा पूर्व से एक सौ चौरासी ईसा पूर्व। शुंग वंश एक सौ चौरासी से पचहत्तर ईसा पूर्व। कण्व वंश जो है पचहत्तर से तीस ईसा पूर्व। मौर्य मौर्योत्तर काल, ठीक है। मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य व अंतिम शासक बृहद बृहद्रथ था, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य के बाद बिंदुसार, बिंदुसार के बाद अशोक, दशरथ, संप्रति, शालिसुक, देववर्मन और क्या है संत धम्मन और बृहद्रथ, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य अंतिम दिनों में जैन भिक्षु भद्रबाहु की शिष्यता ग्रहण किया, ठीक है। भद्रबाहु के साथ श्रवण बेल गोला चला गया। श्रवण बेलगोला में दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व में संलेखना द्वारा शरीर त्याग दिया, ठीक है। ये इनके बारे में। चलिए और हम देखते हैं मौर्य साम्राज्य वगैरह वगैरह के बारे में। सिकंदर के साम्राज्य के पूर्वी भाग के शासक सेल्यूकस और चंद्रगुप्त मौर्य की सेना के बीच 305 ईसा पूर्व में युद्ध हुआ था। सेल्यूकस ने मेगास्थनीज को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था। मेगास्थनीज ने इंडिका नामक ग्रंथ लिखा जो मूल रूप से उपलब्ध नहीं है। मेगास्थनीज के अनुसार मौर्य सम्राट का नाम सैंडो सैंडोकोट्स। मौर्य साम्राज्य की राजधानी क्या थी? पोलीवोरथा, वोरोथा। सेना निकालने वाली चींटियों का जिक्र, ठीक है, सोना निकालने वाली चींटियों का जिक्र है इसमें, ठीक है। मेगास्थनीज के अनुसार जो उसने बुक लिखी थी उसके अनुसार दास प्रथा नहीं थी यहाँ पर, लेखन कला का अभाव था, ठीक है। भारत में अकाल नहीं पड़ता था। अब राजा के यहाँ आओगे तो भैया कहाँ से अकाल पड़ेगा। देखिए मैं फालतू की बातें नहीं करता हूँ क्योंकि फालतू की बातें करने से सिर्फ टाइम बर्बाद होगा और कुछ नहीं। बाकी फास्ट ट्रैक तरीके से रिवीजन कराया जा रहा है आप लोगों का। आप लोग इसके साथ ज्यादा से ज्यादा जुड़ें और अपने दोस्तों को भी जोड़ें। मेगास्थनीज के अनुसार भारत में सात प्रकार की जातियां हैं: दार्शनिक, कृषक, पशुपालक, कारीगर, योद्धा, निरीक्षक, सभासद। चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री तथा प्रधान पुरोहित कौटिल्य, विष्णुगुप्त या चाणक्य था, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री तथा प्रधान पुरोहित जो था कौटिल्य या विष्णुगुप्त उसी उन्हीं को कहते थे या फिर चाणक्य था, ठीक है। कौटिल्य ने राज शासन के ऊपर प्रसिद्ध ग्रंथ अर्थशास्त्र की रचना की थी। ये अर्थशास्त्र, ये इकोनॉमिक्स वाले नहीं, ये पुस्तक है, एक ग्रंथ है, उसकी रचना इन्होंने की थी। अर्थशास्त्र में राज्य के शासन हेतु सप्तांग सिद्धांत का जिक्र है। सप्तांग सिद्धांत राजा शीश के समान, आमत राज्य की आंखें, जनपद राज्य की जंघाएं, दुर्ग राज्य की भुजाएँ, कोष जो है राज्य का मुख, दंड क्या है राज्य का मस्तिष्क, मित्र क्या है राजा, राज्य का कान, ठीक है। बिंदुसार ने बिंदुसार ने सीरिया के शासक एंटियोकस से तीन वस्तुएँ, मीठी मदिरा, सूखी अंजीर, एक दार्शनिक की मांग की थी, ठीक है। अशोक ज्यादा जो था उनका देखिए शासनकाल दो सौ तिहत्तर से दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व। माता कौन थी? सुभद्रा, पिता बिंदुसार। प्रचलित नाम, इनका प्रचलित नाम क्या था? देवानंद पियादसी, ठीक है। राज्य अभिषेक इनका जो है दो सौ उनहत्तर उनहत्तर ईसा पूर्व में हुआ था, ठीक है। राज राज्यारोहण के चार वर्ष बाद इनका जो है राज्याभिषेक हुआ था, ठीक है। अभिलेख की भाषा प्राकृत है, अभिलेख की लिपि ब्राह्मी, खरोष्टी, अरामाइक, यूनानी है। अशोक का नाम, अशोक नाम का उल्लेख कहाँ पर है? मास्की, गुर्जरा गुर्जरा, नेतूर, उदय गोलमा अभिलेख में, ठीक। अशोक के अभिलेख, ठीक है, का विभाजन शिलालेख में दीर्घ शिलालेख की कुल संख्या चौदह से दस स्थानों पर प्राप्त है, लघु शिलालेख, स्तंभ शिलालेख। स्तंभ शिलालेख में ये चार हैं, ठीक है, चार कह रहा हूँ, पाँच हैं, और गुहा लेख में गुहा लेख है, पाँच नहीं सात है, गुहा लेख का यहाँ पर वर्णन नहीं दिया हुआ है, ठीक है। अब बाकी इनके बारे में जो है और चीजें जो भी है इनके बारे में अब हम कल देखेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, सी यू. और बाकी जो है कल कम से कम चालीस पेजों की जो है क्लास होगी। चालीस पेज तो कल हर हाल में कवर किए जाएँगे, ठीक है। चालीस पेज आप लोगों को हर हाल में कवर करा दिया जाएगा। Thank you so much. और वीडियो को इसी तरीके से अपना प्यार देते रहें और अपने दोस्तों तक शेयर करें, जिससे वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें और वो भी ज़्यादा से ज़्यादा नंबर से सफलता हासिल कर सकें। Thank you so much.